Hello and welcome to TV KA PATAKA। Well दोस्तों, Tunisha की मां ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खोले शीज़ान और उनके परिवार वालों के काले चिट्ठे। Falaq नाज़ किस तरह से भड़का रही थी Tunisha को उन्हीं की मां के खिलाफ, सारे के सारे सच का पता चल गया। Tunisha की मॉम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारे के सारे सच को बाहर किया। अभी तक अपने दिल के अंदर जिन जिन राजों को Tunisha की मां दबा कर बैठी थी, जिन बातों को छुपा रखा था Tunisha की मां ने, आखिरकार मीडिया के आगे सारा का सारा सच शीज़ान और उसके परिवार वालों का बता दिया। क्या है पूरी खबर, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना अब बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, tunisha sharma के केस के बाद काफ़ी लंबे समय से यही हड़कंप था हर जगह कि आखिर क्या थी Tunisha की मौत की असली वजह, क्या वजह रही कि आखिरी के पंद्रह मिनट में, आधे घंटे में ऐसा क्या हो गया कि एकदम से Tunisha ने अपनी जान दे दी। जिसके बाद Tunisha की मां ने आखिरकार मीडिया के आगे वो आई हैं और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बात को साफ किया है और सीधा इल्ज़ाम ना सिर्फ शीज़ान के ऊपर लगाया बल्कि उसके पूरे परिवार को आरोपी ठहराया है। Tunisha की मां ने Falaq नाज़ के ऊपर उनकी बेटी को भड़काने का इल्ज़ाम लगाया। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि Tunisha की मॉम ने बताया है कि उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि उनकी बेटी अपने हाथ में टैटू करवाए, लेकिन आपको बताएं कि यहाँ पे साफ तौर से Tunisha की मां ने कहा है कि Falaq नाज़ मेरी बेटी को टैटू आर्टिस्ट के पास लेकर गई और उसने ही अपनी मर्जी से मेरी बेटी के हाथ में टैटू भी करवा दिया और मैं अपनी बेटी से इस बात के सख्त सख्त खिलाफ थी, लेकिन Falaq ने मेरी बेटी को मेरे खिलाफ ही भड़काया और इस बात का कॉन्फिडेंस दिलवाया कि तुम जो कर रही हो वो बिल्कुल सही है। जिसके बाद Tunisha की माँ इस बात से बहुत ज़्यादा अपसेट नज़र आई और उन्होंने ये बताया कि मैं उसकी माँ हूँ, क्या मेरा अपनी बेटी पर कोई हक नहीं है? मुझे कोई चीज़ अगर नहीं पसंद तो आखिर क्यों की गई? मेरी बेटी को ज़बरदस्ती दरगाह भी ले जाया गया, उसे हिजाब पहनाना भी शुरू कर दिया गया, उसकी लैंग्वेज भी बदली जा रही थी, वो उर्दू बोलने लगी थी, वो उन्हीं के हिसाब से ढलने लगी थी, वो शीज़ान की माँ को अम्मा बोलती थी, Falaq नाज़ को जिससे उसका कोई रिश्ता भी नहीं जुड़ा था उसे अप्पी बुलाने लगी थी। और ऐसे में मेरा बच्चा यही समझेगा कि सामने वाला इंसान भी सीरियस है और शादी का रिश्ता उसने अपना बहुत सीरियसली ले लिया था और अचानक से उसके परिवार वालों ने उसको इतना इन्वॉल्व किया अपने साथ और फिर छोड़ दिया, और यही सदमा मेरी बेटी बर्दाश्त नहीं कर पाई। वेल दोस्तों, क्या कहेंगे आप? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूलें।